साम के छोटे मोटे भूख के लिए बच्चों को नास्ती में क्या दे डेली-डेली सोचना पड़ता है समझ में नहीं आता है कि क्या बनाए और एकी चीज़ हम बच्चों को बार-बार बना के देते हैं तो भी बोर हो जाते है तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बहुत ही इजी स्नेक्स की रेस्पी जिसको फटा-फट बना लेते हैं आज हम बनाएंगे पनीर ब्रेड कबाव बहुत ही टेस्टी बनता है और यह बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो जाता है बच्चों को बहुत ही पसंद आता है तो चलिए हम इसको बना लेते हैं इसको बनाने के लिए हमने एक करहाई में डाल देंगे वन टीश्पून ओइल हम इसमें ज्यादा तेल का जौरत नहीं फरता है बहुत ही कम तेल में इसको हम बना सकते हैं जब हमारा तेल गरम हो जाएगा उसमें हम डाल देंगे अद्रक और लहसन का पेस्ट हमने 5-6 लहसन किक लिया और एक इंच अद्रक को कुट लिया है उसको हमने एड कर दिया इसक तो भी थोड़ा देर भूल लेंगे, इसमें हम एड़ कर देंगे प्याज और केप्सिकम, हमने एक बरी साइज की प्याज और काट लिया है, आप इसको चाहे तो बारीक भी कट कर सकते हैं, लेकिन ऐसे काटने से बहुत ही मतलब अच्छा लगता है बच्चों को खाने में ले कट कर लिया है, इसको भी हम थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं, अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले, बहुत ही कम मसाला पढ़ता है, इसमें डाल देंगे स्वादन सार नमाग, साती जाएगा हाप टीश्पून हल्दी पावडर, हाप टीश्पून लाल मिर्ज पावडर, डाल देंगे हाप टीश्पून जीरा पावडर, सोरी धनिया पावडर और हाप टीश्पून यहाँ पर हम डाल देंगे गरम मसाला, और इन सारे चीजों को हम अच्छे से भून लेंगे, लगभग इसको पचीश से 30 से के लिए भूनेंगे, ज्यादा नहीं भूनना है, अच्छा टेस्ट आता है, और नहीं है तो इसको प्रणा कर सकते हैं, इसको भून लेते हैं थोड़ा देर के लिए फिर अपने ग्याइस के फिलम को बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के बाद रचे बढ़ेंगे ब्रेड के अंदर यहाँ पर हमने ब्र अब इसमा में जाली जैसे एक ठोई प्लेट है उसको अंदर में लगा देंगे अब हम अपने ब्रेड को इस पर रख देंगे और बस पान से दस से के लिए हम इसको थोड़ा सा मतलब पकालेंगे भाब से ताकि यह बहुत ही सौप्ट हो जाए देखे हम इसको प्लट लेते अब हम यह क्या करएंगे इसी तरीका से ना सारे ब्रेड को सिक लेंगे इसने dhговर मुलक भर मुला ना हिस मुआता है इसको अब हम गज tolerant कर देंगे इसको और प्राय को गजลब दुडव lु खेंगे इसे एसको ऐसे निकाल ब्रेड क्रॉम से बना रख देंगि आने जब म बहुत ही असानी से बिल जाता है, क्योंकि हमने इसको भाप में थोरा सा पकाया है, तो यह बहुत ही सौप्ट है, तो बिल जाता है, अब हम इसमें डाल देंगे जो पनीरों मसला बना के रखे थे, इसको दो चमच हमने यहां पर एड किया है, और इसको हम रोल बना लेंगे, कितना असानी से बन जाता है, इसको ऐसे थोर थोर राउंड करके लाएंगे और इसको थोरा ऐसे करके दबा देंगे, अच्छे से चिपक भी जाता है, बिल्कुल नहीं खुलेगा इसका मुह देखिए, इस तरीका से करके हमने यहाँ पूरा पनीर ब्रेड कबाब बना के कर देंगे, अलिया भुछ साहर 20 वि horns भी पूरा पनीर देल यहां तो यहाँ पर लाल मिर्ज भी डाल सकते हैं, लेकिन ज्च्छा हो जाने से बच्चे खाना पसंद नहीं करते अब हम इसको क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही अच्छा से हमको इसको मिक्स करना है, अब हम क्या करेंगे, एक नौन अस्टिक तावा ले लिया है, उस पर डाल देंगे 1 टीस्पून तेल, और जो हमने ये ब्रेड कबाब बना के रखा था उसको ये ये चिपकेगा नहीं, आप इसको नौन अस्टिक ताव पर ही बनाईएगा, बहुत ही असानी से बन जाता है, इसको उलट पलट करके हम सेक लेंगे, लगवग 2-3 मिनिट लगता है इसको सेकने में, देखिए कितना असानी से बनके रेडी हो गया है, यहां पर सारे पनीर पर थोरे से यहां पर हमने खीरी और प्याज को कट कर लिया है, इसके साथ सर्व करें बहुत ही पसंद आएगा बच्चों को, साथी बरू को भी बहुत पसंद आगा और बनाना इसको है ना आसान, फ्रेंसको राज का रेस्पी आपको पसंद हो तो प्लीज मेरे वीडियो क नीचे का लाइक बटन दबाना ना भूले, साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले, वाय फ्रेंस, टेक क्यार